एक बार नारद जी कथा बताते थे कि नारद जी भगवान से मिले तो कहा कि प्रभु, आप इतनी हेल्प करना चाहते हैं जीवों की, फिर भी लोग आपके धाम में आने के लिए रेडी क्यों नहीं है, आना क्यों नहीं चाहते हैं? आपने इतना सारा ऑफर दे रखा है, इतना सारा फैसिलिटी दे रखी है, जीव के मन में इच्छा क्यों नहीं होती कि इस जंजाल से, इस झंझट से मुक्त होकर के आपके पास आ जाए? तो भगवान ने कहा, नारद, जितना मैं जानता हूं इस भौतिक जगत के बारे में उतना तुम भी जानते हो। एक बार एक ट्राई करो। मैं अपनी तरफ से जितना कृपालु हूं, जितना दयालु हूं, मेरे से ज़्यादा तुम हो। तुम तो घूम घूम करके मेरा प्रचार करते रहते हो। तो एक एक्सपेरिमेंट करो, एक प्रयोग करके देखते हैं कि जीव क्यों नहीं आना चाहता है। ध्यान सुनिए, यह कथा हमारे ऊपर बिल्कुल फिट होगी और तब हमें पता चलेगा कि प्रभुपाद जी ने हमें कहाँ से उठाकर कहाँ ला के रख दिया है। एक ब्राह्मण था, वेदों का पक्का पालन करने वाला, शास्त्रों में विश्वास करने वाला, भगवान में आस्था रखने वाला। तो नारद जी ने कहा कि भाई, अब तो आप एक काम करो, अपनी जिम्मेदारी पुत्रों को सौंप करके BhagwatDham चलने की तैयारी करो। तो उस ब्राह्मण ने उत्तर दिया कि हे देवर्षि, आप तो जानते हैं बच्चे अभी छोटे छोटे हैं, थोड़ा और बड़े हो जाएं, इनको जिम्मेदारी जैसे ही होश संभाल लेंगे हम चलने के लिए तैयार हैं, हमें पता है कि हमें जाना है। दिन बीता, ऐसे हुआ, थोड़ा पुत्रों की आसक्ति में, परिवार की आसक्ति में शरीर छूट गया। वापस उसी परिवार में दुर्भाग्यवश कुत्ते के रूप में जन्म हुआ और दरवाजे पर और आसपास रखवाली करने का काम, फ्री वॉचमैन। आसक्ति अभी नहीं गई है। नारद जी तो दिव्य दृष्टि रखने वाले संत हैं। फिर वापस आए, नारायण नारायण करते भ्रमण करते, बोले भाई अब तो चलो, मैं आपको इसी शरीर में भी मुक्त करा सकता हूँ। तो फिर उसने अपनी भाषा में उत्तर दिया कि बहुत लापरवाह है, दरवाज़ा खुला रखते हैं, कोई आ गया तो कुछ हो गया। <laughs> मुझे अभी भी इनकी चिंता है, क्या करूँ, ये थोड़ा सा और कुछ होश संभालने जैसे हो जाए, फिर हम तो चलने के लिए तैयार हैं बिल्कुल। फाइनली हुआ क्या, उस कुत्ते का भी शरीर छूटा। तीसरा जन्म गटर में कीड़े के रूप में मिला। नारद जी फिर वापस आए, बोले अब तो निकलो यहाँ से, अब तो निकलो। हाथ डाल करके उसको निकाला, उस कीचड़ से बाहर निकाला, और जैसे ही बाहर निकाला वापस फिर उसी गटर में। कीड़े को देखा ना आपने, बाहर निकालो वापस वहीं जाता है, बाहर नहीं टिकना चाहता। क्यों? वहां पर सोचता है मेरी फैमिली है उधर गटर में, संभालना है ना उनको। सोचिए, यह अज्ञानता हृदय में कितनी गहराई से बैठी हुई है, इतना आसान नहीं है। फिर Naradmuni ने जबरदस्ती कहा कि अब तो जाना ही पड़ेगा।
कमंडल से लेकर के जल छिड़का या मंत्र पढ़ा, शरीर त्याग करके अपने दिव्य स्वरूप में आया और BhagwatDham को प्राप्त हुआ। भगवान देखकर हंस रहे थे, उधर से मुस्कुरा रहे थे, देखा नारद, कितनी कोशिश करनी पड़ती है एक जीव को बाहर निकालने के लिए। क्या हम लोगों की हालत ऐसी नहीं है? बिल्कुल ऐसी ही है। खींच खींच करके बाहर लाया जाता है, फिर हम वापस वहीं पर निकल जाते हैं। क्या हम लोगों को जैसे एक गटर बहता हो, प्रभुपाद ने पकड़कर उठाया नहीं हम लोगों को? बिल्कुल उठाया है। कोई न कोई भक्त हमारी सहायता किया है, नहीं तो हम उससे कम नहीं है, हम वापस वहीं जाने वाले हैं। हमारी ब्लड में है, हमारी प्रवृत्ति है। तो BhagwatDham जाने के लिए जीव के मन में इच्छा केवल भक्तों के संग में ही प्रकट हो सकती है। इसलिए भागवत के माध्यम से स्वयं व्यासदेव ने, सुखदेव गोस्वामी ने, प्रभुपाद जी ने एक शुद्ध भक्तों का संग का प्लेटफॉर्म उपलब्ध कराया हमको। नित्यम भागवत सेवया, यह काम और क्रोध का जो रजोगुण और तमोगुण है सब समाप्त हो जाएगा।